सो हे गाइस, आज हम बात करने वाले हैं 2017 में आई एक काफ़ी दिलचस्प मूवी पर जिसका नाम है The Heretics. दोस्तों ये एक काफ़ी बेहतरीन मूवी है जिसकी आईएमडीबी रेटिंग है 4.7 आउट ऑफ 10, बट सरप्राइजिंगली इसे रॉटन टोमेटोज पर मिले हैं 83%, विच इज़ इंटरेस्टिंग. तो इस मूवी की कहानी आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी जो kind of bit different story है। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन ऑल पर कर दे ताकि आपको ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे। तो अब बिना देर के चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। Let's roll the intro. Movie की शुरुआत में हम Gloria नाम के एक लड़की को देखते हैं जिसे कुछ कल्ट के मेंबर्स उठाकर ले गए थे। अब ये सारे कल्ट मेंबर्स जो है वो Gloria के ही सामने डेमोनिक रिचुअल करते हुए अपने गले काट लेते हैं, जिसके चलते सारे कल्ट मेंबर्स रिचुअल में मारे जाते हैं एंड Gloria फ्री हो जाती है। अब गाइज इन कल्ट मेंबर्स ने खुद की जान लेके Gloria को फ्री क्यों किया ये हम आगे जानेंगे। देन पाँच साल बाद हम Gloria को देखते हैं जिसे आज भी पाँच साल पुराने रिचुअल्स के सपने हॉन्ट करते थे। वो सुबह उठती है एंड अपनी मॉम से बात करके एक therapy group में जाती है। वो इस ग्रुप का काफी सालों से हिस्सा थी। इस ग्रुप में सभी ऐसे लोग थे जिनके साथ पास्ट में अजीब सी चीजें हुई थी। उसी ग्रुप में Gloria की एक गर्लफ्रेंड थी जिसका नाम था जॉन। ये दोनों कपल्स थे। जॉन के पिता उसे काफी मारा करते थे और उसका भी पास्ट काफी बुरा रहा था। ये दोनों ग्रुप मीटिंग के बाद रात को इंटीमेट होते हैं एंड जब Gloria अकेली अपने घर पे रात को आ रही थी तो एक बड़े से वैन वाला बंदा Gloria को किडनैप करके अपने साथ ले जाता है। इस बंदे के हाथ पर डेमोनिक कल्ट का एक निशान था। सुबह जब Gloria की आंख खुलती है वो अपने आप को वैन में बंधा हुआ पाती है और ये आदमी उसे कहीं पर ले जा रहा था। Gloria अपने फोन से अपने माँ को कॉल करती है बट ये आदमी फोन छीन लेता है और उसे बेहोश करके वो वुड्स में ले जाके एक केबिन में बांध कर रखता है। दूसरी तरफ अगले दिन जॉन को Gloria कहीं पर भी नहीं मिलती तो वो जॉन की मॉम Ruth को कॉल लगाती है। जब Gloria की mom Ruth phone recording check करती है तो उस रिकॉर्डिंग में Gloria की चिल्लाने की आवाज हम सुन पाते हैं। Ruth तुरंत पुलिस को बुला लेती है। जॉन भी अपने therapy group के मेंबर्स के साथ Gloria को ढूंढने लगती है। दूसरी तरफ केबिन में ये आदमी Gloria को ये बताता है कि वो Gloria को उसके सेफ्टी के लिए यहाँ पर लेकर आया है और वो उसे अगली सुबह साढ़े छह तक फ्री कर देगा। इस आदमी का नाम था थॉमस। थॉमस बोलता है कि वो पांच साल पहले उस कल्ट का हिस्सा था जिसके कुछ लोगों ने Gloria के सामने ही अपने गले काटे थे।
थॉमस बोलता है कि उसे कभी भी डेविल पर यकीन नहीं था और उस पर फेथ भी कभी भी नहीं था, बट उसके फैमिली के फोर्स में आके वो इस कल्ट का हिस्सा हुआ था। प्लान के अनुसार थॉमस को भी सारे फैमिली मेंबर्स के साथ अपना गला पांच साल पहले काट देना था, बट उसने ऐसा नहीं किया। उसने मरने का सबके सामने नाटक किया। Gloria पूछते हैं कि इन सब ने ये रिचुअल क्यों किया था, तो थॉमस बोलता है कि इस रिचुअल के बाद तुम्हारे शरीर में एक डीमन पल रहा है, जिस डीमन का नाम है एबेडॉन, और पांच साल बाद वो तुम्हारे शरीर से जन्म लेगा, ऐसा तय हुआ था। और वो पांच साल कल सुबह कंप्लीट होने वाले हैं, इसलिए वो उसे बचाने के लिए यहाँ पर लाया है। दूसरी तरफ हम जॉन को देखते हैं जो डेस्परेटली Gloria को पूरे शहर में ढूंढ रही थी। वो पूरे शहर में मिसिंग पोस्टर्स लगा रही थी। अल्सो वो एक आदमी को धमका देती है, एक चाकू उसके गले पर लगा के। ये बंदा पुलिस कंप्लेंट कर देता है। जब रात को जॉन Ruth के घर पर आती है, पुलिस वाला जॉन को उस आदमी को धमकाने के सिलसिले में पूछताछ करने के लिए पुलिस स्टेशन ले जाने आया था, बट जॉन गुस्से में Gloria को ढूंढने के लिए इस पुलिस वाले को एंड Gloria की मॉम को यानी कि Ruth को, दोनों को भी चाकू से मार देती है। अब गाइस, आपको ये लग रहा होगा कि जॉन Gloria के प्यार में पागल थी, राइट? नहीं, इसका कुछ और रीजन था। वो डेस्परेटली किसी रीजन के चलते Gloria को ढूंढ रही थी। यहाँ केबिन में थॉमस बोलता है कि पांच साल पहले उस कल्ट में दो लोग जिंदा बचे थे। उन दो लोगों में से एक बंदा वो खुद था एंड दूसरी थी जॉन। यानी कि गाइस, जॉन भी उसी कल्ट का हिस्सा थी। थॉमस बोलता है कि जॉन को ये जिम्मेदारी उस समय दी गई थी कि पांच साल बाद वो Gloria के शरीर से डीमन को इन्वोक करेगी एंड एबेडॉन डीमन Gloria के शरीर से बाहर आ जाएगा। यानी गाइस, इसलिए हम जॉन को इतना डेस्परेटली Gloria को ढूंढते हुए देख रहे थे। असल में जॉन Gloria को मारना चाहती थी ताकि सारे कल्ट वाले लोगों का सैक्रिफाइस एबेडॉन डीमन को निकालने में कामयाब हो जाए, जो सभी को अमर बना दे। Gloria ये सब सुनकर भी थॉमस का यकीन नहीं करती। उसके शरीर से अब पीछे से दो डेमोनिक पंख भी आने लगे थे और शुरू से ही वो खून की एंड बालों से भरी हुई वोमिट कर रही थी। अब थॉमस बोलता है कि असल में जॉन उसकी बहन है और उसकी बहन का असली नाम जॉन नहीं बल्कि ग्वेलाडॉन है। हम जॉन को उसके घर में देखते हैं जिसे हम डेविल के सामने प्रे करते हुए देखते हैं एंड यहाँ Gloria को केबिन में एबेडॉन थॉमस के पीछे नजर आता है। अब therapy group में से एक बंदे केंट को एक आदमी मिलता है जिसने थॉमस को Gloria को वैन में किडनैप करते हुए देख लिया था। ये आदमी जॉन को डायरेक्शंस बताता है एंड जॉन समझ जाती है कि ये काम उसके भाई थॉमस का है जो Gloria को कैबिन में ले गया है। वो केंट के साथ वहां पर जाती है एंड उसे भी मारकर वो केबिन के पास आती है।
केबिन में तो थॉमस को काफी सारे विजन्स हॉन्ट कर रहे थे, तो वो बाहर आता है एंड जॉन उसे बेहोश करके एक कमरे में बंद कर देती है। देन वो Gloria को एक पेंटाग्राम में बिठा देती है एंड रिचुअल की तैयारी करती है। अब सुबह के छह बज गए थे एंड एबेडॉन डीमन के आने का समय काफी पास आ चुका था। थॉमस अपनी बहन को समझाने की काफी कोशिश करता है बट वो नहीं मानती। अब Gloria पर भी डीमन हावी होने लगा था। जैसे ही थॉमस बाहर आके जॉन के सामने गन तानता है, Gloria के अंदर का शैतान उस गन को थॉमस की ही तरफ मोड़ देता है, इसलिए डर के मारे थॉमस गन को नीचे फेंक देता है। देन उसे बांध कर रखा जाता है एंड हम जॉन के साथ पांच साल पहले मरे कल्ट मेंबर्स को भी देख पाते हैं, जिनकी आत्मा अब यहाँ पर आ गई थी और वो एबेडॉन को वेलकम करने वाली थी। सभी लोग चैंटिंग कर रहे थे एंड हम एबेडॉन डीमन को वहां पर आता देखते हैं, जो अब Gloria के शरीर में एंटर करने वाला था और उसके शरीर से फिर से बाहर निकलने वाला था। तभी थॉमस एक फावड़े से रिचुअल कर रही अपनी बहन को मार देता है, जिसके चलते वो मारी जाती है एंड हमें ऐसा लगता है कि सब कुछ अब ठीक हो गया है। बट स्क्रीन ब्लैकआउट के बाद हम ये देख पाते हैं कि साढ़े छह हो चुके हैं एंड थॉमस ने देर कर दी थी। एबेडॉन डीमन ने Gloria पर काबू पा लिया था, जिसके पीछे से पंख निकल आते हैं एंड अब अभी से बुराई का राज होने वाला था एंड इसी के साथ मूवी यहाँ पर एंड हो जाती है। यानी कि गाइस इस मूवी के एंड में हम ये देख पाते हैं कि थॉमस फेल हो चुका था एंड बुराई की जीत हुई, यानी कि अब एबेडॉन डीमन आजाद हो चुका था। दोस्तों इस मूवी में हमने ये भी देखा कि कैसे कुछ कल्ट मेंबर्स के लोगों ने पांच साल पहले एक लड़की Gloria के शरीर में एबेडॉन डीमन को जगाने की प्रोसेस की एंड एंड में पांच साल बाद वो उसे जगाने में भी कामयाब हो गए एंड मूवी यहाँ पर एंड होती है। तो दोस्तों ये थी The Heretics मूवी की कहानी। इस मूवी की कहानी काइंड ऑफ थोड़ी सी डिफरेंट थी एंड ये मूवी एंड तक सस्पेंस भी बनाती है। मूवी को रॉटन टोमेटोज पर 83% मिलने के बावजूद इसे आईएमडीबी पर काफी कम रेटिंग्स मिली, बिकॉज अगेन इस मूवी के एंड में भी बुराई की जीत हमें दिखाई गई है जो पीपल एक्सेप्ट नहीं कर पाए और यही रीजन है कि इसकी आईएमडीबी रेटिंग डाउन हो गई। बट ओवरऑल मूवी काफी मस्त है। आपको क्या लगता है आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन ऑल पर कर दें ताकि आपको ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे एंड वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर भी करें। तो दोस्तों मिलते हैं ऐसी ही किसी अगली इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए पीस आउट।